Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में देखेंगे आप ये लेडीज़ लॉन्ग स्वेटर मैंने बनाई है। तो इसका step by step full tutorial मैं आपको दूँगी, कैसे इसका बॉर्डर बनाया, कैसे इसका डिज़ाइन दिया हुआ है और कैसे इसके आर्म होल गले की कटिंग है, कैसा कितने फंदे इसमें दिए, सारा फुल ट्यूटोरियल आपको मिल जाएगा। लेकिन इसके कई सारे पार्ट हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हर एक पार्ट को देखने के लिए। और ये जो साइज़ है, इसका साइज़ है लार्ज में, एल में, तो ये एक्सेल को भी आ जाएगी और मीडियम वाले को भी आ जाएगी। इसका डिज़ाइन इस तरह से हमने बनाया है, ठीक है। सबसे पहले इसकी लेंथ की मैं बात करूं तो ये लगभग 29 इंच, ठीक है, 29 इंच लॉन्ग इसकी लेंथ है। तो आप इसको थोड़ा बड़ा भी बना सकते हैं, थोड़ा छोटा भी बना सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं ऊन की। ऊन है ये वर्धमान की चार्मिंग, वर्धमान की चार्मिंग ऊन है ये, ठीक है। और ऊन लगी है इसमें 700 ग्राम, 700 ग्राम पूरी नहीं लगी है, लेकिन आप 700 ग्राम लेंगे अगर आपको इतनी ही लेंथ बनानी हो तो। थोड़ी सी बच भी जाएगी, लेकिन कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप इसमें पॉकेट बनाना चाहते हैं तो 750 ग्राम आपको लेनी पड़ेगी, 700 ग्राम तो आपको लेनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो 700 ग्राम ऊन ले लीजिए, थोड़ा सा बच सकता है लेकिन कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि कम अगर हो जाती ऊन तो बाद में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप इसके सारे मैं बता दूंगी आपको। पहला पार्ट हम बना रहे हैं आज, तो पहले पार्ट में मैं दिखाऊंगी आपको कि किस तरह से हमने ये जो बॉर्डर दिया है इसका पैटर्न, ठीक है। इसके बाद पार्ट नंबर टू में आपको part number three, part number four, इस तरह से आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ें मिलती रहेंगी। सबसे पहले आप बॉर्डर सीख लीजिए। बॉर्डर सीखने के बाद आपको मैं बताऊंगी पैटर्न कैसे है, ठीक है। बॉर्डर और पैटर्न जब आपके समझ में आ जाएगा तो आप स्वेटर शुरू कर सकते हैं। और उसके बाद आपको पता बताया जाएगा कि इसमें कितने फंदे लिए गए हैं, बैक साइड में कितने फंदे लिए गए हैं, आर्म होल की कटिंग कैसे की गई है, गले की कटिंग में हमने क्या किया है, गला कैसे बनाया है, बाजू में कितने फंदे लिए और बाजू कैसे बनाई, ये सारा आपको full tutorial step by step मिलेगा। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशन आएंगी, जो भी मैं अपलोड करूँगी वीडियो, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएगा। तो इसके लिए सबसे ज़रूरी है कि आप मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। जो नीचे रेड कलर का जो आपको बेल दिख रहा है लिखा हुआ, उसको आप प्रेस करेंगे, उसके सामने बेल आ जाएंगी। तो बेल में सबसे ऊपर वाले को प्रेस करेंगे तो हमेशा जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम इस बॉर्डर को बनाना सीखते हैं।
अभी आप सिर्फ सीख लीजिए, क्योंकि बनाना जो है, आगे को जो बनाना है वो पहले आप सारी वीडियो एक बार अच्छे से देख लेंगे, उसके बाद ही आप शुरू कीजिए, क्योंकि वीडियो समझ में आएगी, स्वेटर समझ में आएगी तभी आप स्वेटर शुरू करेंगे, नहीं तो ये चीज़ काफ़ी मेहनत के काम होते हैं, ठीक है। स्वेटर बनाना काफ़ी मेहनत की चीज़ है। अगर आपने थोड़ा सा शुरू कर दिया, उसके बाद आपके समझ में नहीं आया तो आप फिर कंफ्यूज रहेंगे, फिर काम अधूरा रह जाएगा। तो इस तरह की काफ़ी सारी स्वेटरें दी हैं मैंने, ladies Cardigan, बच्चों के, जेंट्स के। तो आपको कोई भी पैटर्न, जो पैटर्न अच्छा लगता है वो पैटर्न आप बना करके पहन सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए थोड़े से फंदे ले लिए हैं मैंने, बनाएंगे हम ये वाला बॉर्डर। काफ़ी सुंदर लगता है ये, थोड़ी इसकी मुझे लग रहा है कैमरे की जो ब्राइटनेस है वो ज़्यादा है, इसलिए इसमें उतना आपको दिख नहीं रहा है। तो सबसे अभी हमने सिंपल फंदे लिए हुए हैं, ठीक है, सिंपल फंदे लिए हैं। तो पहली रो हम सीधी सीधी बना लेते हैं। ये देखिए पहली रो हम एकदम सीधी बना लेंगे। तो ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए पहली रो हमने सीधी सीधी कंप्लीट कर ली है सीधी तरफ। अब हम आ गए हैं उल्टी तरफ। उल्टी तरफ क्या करेंगे, एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बनाएंगे। ये सीधा बना दिया, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे, धागा आगे उल्टा, धागा पीछे सीधा। तो इसी तरह से दूसरी रो बैक रो कंप्लीट कर लेते हैं। समझ में आ रहा होगा आपको। ये देखिए एक उल्टा एक सीधा है। देखिए यहाँ पे बैक रो भी कंप्लीट कर ली, एक सीधी एक उल्टी करके आ गए हम वापस फ्रंट रो में। तो देखिए फ्रंट रो में आ गए हैं। अब क्या करना है हमको, ये हमारा पहला फंदा ले लिया हमने। अगर आपका ये फंदा सीधा आ रहा है, ठीक है, ये फंदा सीधा आ रहा है तो आप ऐसे कीजिए, नहीं तो यहाँ पे एक उल्टा और आ रहा है तो उसको उल्टा बना लीजिए, ठीक है। उसको उल्टा बनाने के बाद जहाँ पे आपका फंदा सीधा आएगा, क्या करना है आपने, इस तरह से धागे को डबल करना है। और जो ये खिसक रहा है धागा, इसको इससे नहीं बनाना है, जो ये मजबूत धागा है, टाइट हो रहा है जो, उससे बनाना है। क्या क्या करना है, तीन धागे, पहला सीधा है, पहला फंदा सीधा है हमारा, दूसरा फंदा उल्टा, तीसरा फंदा सीधा, इन तीनों के साथ हमको पैटर्न बनाना है। तो पहला सीधा फंदा बिना बनाए ले लेंगे, स्किप कर लेंगे। दूसरा फंदा बनाएंगे उल्टा, उसको बनाएंगे हम इससे, जो हमारा देखिए जो खिसक रहा है उससे नहीं बनाएंगे।
जो हमारा ये धागा खिसक रहा है इससे नहीं बनाएँगे, बल्कि इससे बनाएँगे उल्टा फंदा, ठीक है। ये देखिए उल्टा फंदा हो गया। फिर धागा पीछे करेंगे, ये सीधा आ गया, इसको सीधा बना लेंगे, ये सीधा बन गया, ठीक है। धागा आगे करेंगे और बैक साइड से इसको ऐसे खींच देंगे, ठीक है, ठीक है, खींच देंगे। फिर धागा आगे करेंगे और एक उल्टा बना लेंगे। बस यही पैटर्न हमारा बार बार रिपीट होता जाएगा। <clears throat> इस तरह से धागे को लेंगे, आगे ले लिया। उसके बाद ये पहला सीधा फंदा दिख रहा है आपको, ये बिना बनाए ले लेंगे। ये जो उल्टा फंदा और दिख रहा है इसको बना लेंगे। अब ख्याल यही रखना है, जो हमारा धागा खिसक रहा है इससे नहीं बनाएँगे, जो हमारा यहाँ पे बना हुआ है उससे बनाएँगे। एक उल्टा धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, फिर धागा आगे करेंगे और पीछे साइड से इसको खींच लेंगे इस तरह से, ये देखिए। फिर धागा इस तरह से ले लेंगे और एक उल्टा बना लेंगे। फिर रिपीट आएगा पैटर्न, इस तरह से हम लेंगे, सीधा वाला बिना बनाए लेंगे, उल्टा वाला बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा भी बना लेंगे और फिर धागे को आगे करके बैक साइड से खींच लेंगे। फिर धागा आगे करके एक उल्टा बना लेंगे। फिर डबल धागा लेंगे वापस, सीधा वाला बिना बनाए उल्टा वाला बना लेंगे, धागा पीछे करके सीधा भी बना लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और बैक साइड से खींच लेंगे, फिर धागा आगे एक उल्टा। यही रिपीट पैटर्न हमारा बार बार इसी को रिपीट करते जाएँगे, ठीक है। बहुत ही सुंदर लगता है, थोड़ा सा कलर इसका ब्राइट है जो मैंने स्वेटर बनाई, इसलिए इसमें आपको ज़्यादा दिख नहीं रहा होगा, लेकिन अगर आप थोड़ा लाइट कलर में बनाएँगे तो बहुत ही सुंदर लगता है। अब देखिए यहाँ पे हमारे तीन ही फंदे बचे हैं, यहाँ पे बनेगा नहीं तो हम क्या करेंगे, इनको सीधा ले लेंगे ऐसे, क्योंकि बनेगा नहीं पैटर्न, दूसरी बार में बन जाएगा, क्योंकि दूसरी बार का पैटर्न अपनी जगह चेंज कर लेगा, ठीक है। तो ये पहला पैटर्न हमने दे दिया है। तीसरी रो है, ये चौथी रो में हम आ गए हैं। चौथी रो हमारी वही आएगी, एक उल्टा एक सीधा, ठीक है। तो देखिए ये सीधा फंदा है, सीधे फंदे को सीधा बना लेंगे और ये उल्टा फंदा है, धागा पीछे करेंगे उल्टा बना लेंगे, धागा आगे करेंगे। देखिए सीधा फंदा आपको दिख रहा होगा, सा-, साफ दिख जाता है कि कौन सा सीधा है कौन सा उल्टा है, ठीक है, उल्टा सीधा। तो ये बैक वाली रो हमेशा ऐसी ही आएगी, एक उल्टा एक सीधा। जो फंदा हमारा उल्टा होगा वो उल्टा ही बनेगा, जो सीधा होगा वो सीधा ही बनेगा, ठीक है। इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। फोर्थ रो है हमारी, फिफ्थ रो में आते हैं, वही पैटर्न देंगे। देखिए फोर्थ रो कंप्लीट करके फिफ्थ रो में आ गए हैं, पैटर्न वही देंगे लेकिन जगह चेंज हो जाएगी। सबसे पहले अभी हमने पहली रो में जब पैटर्न बनाया था तो ये उल्टा, ये बिना बनाए लेकर के सीधे धागा, डबल धागा आगे करके बना लिया था, लेकिन अब जो उल्टा हम अकेले बनाते हैं उस, उसमें ये बीच वाला बनाएँगे और ये जो उल्टा अकेला बना है ये एक पैटर्न बन जाएगा, ये एक, एक दो तीन, ये तीन फंदे एक पैटर्न बन जाएगा, ठीक है। तो एक रो में तो ऐसा करना है, दूसरी रो में क्या करना है, ये जो सीधा फंदा है इसको बना लेंगे ऐसे ही, धागा आगे करके ये उल्टा फंदा बना लेंगे, ठीक है। अब जो पहले पैटर्न बनाया था वो और दूसरा पैटर्न जो बनाया था उन दोनों के दोनों सीधे ले लेंगे और जो बीच में सिंपल उल्टा था उसको बीच में ले लेंगे और धागा उसी तरह से करेंगे, डबल धागा आगे करेंगे, सीधा बिना बनाए ले लेंगे, उल्टे को बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे और सीधा बना लेंगे, धागा आगे करके पीछे से खींच लेंगे, ये देखिए, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर वापस धागा डबल करेंगे, सीधा बिना बनाए ले लेंगे, उल्टे को बना लेंगे, उसके बाद वहीं पे धागा पीछे करके सीधा भी बना लेंगे और साथ में धागा आगे भी कर लेंगे और बैक साइड से धागे को खींचेंगे, ये, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, एक उल्टा इस तरह से, एक बिना बनाए ले लेंगे सीधा, उल्टा वाला बना लेंगे, सीधा वाला बनाएँगे लेकिन धागा पीछे करेंगे उसके बाद ही बनाएँगे, इस तरह से खींच लेंगे। धागा खींचने के बाद एक उल्टा बनाना ज़रूरी है, सिंपल, ठीक है। फिर उसके बाद डबल धागा करके तीन फंदे बनेंगे, एक बिना बनाए, एक उल्टा, एक सीधा। फिर धागा खींच लेंगे और यहाँ पे एक फंदा उल्टा अकेला बनेगा। अब देखिए पिछली बार हमारा यहाँ पे पैटर्न नहीं बना था लेकिन इस बार पैटर्न बना है। ये देखिए एक बार बनेगा पैटर्न, एक बार नहीं बनेगा वहाँ पे, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है कि दो तीन फंदे ऐसे छूट गए, कोई बात नहीं, एक पैटर्न ही आएगा, एक पैटर्न ही आएगा। तो देखिए फिफ्थ रो भी कंप्लीट हो गई हमारी, सिक्स रो आ गई है। सिक्स रो में वही बनाना है हमको, जो उल्टा है उल्टा बनाएँगे, जो सीधा है सीधा बनाएँगे। तो देखिए ये सीधा फंदा दिख रहा है आपको, फली दिख रही है, सीधा बना लिया, धागा आगे करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा आगे करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा। तो बैक वाली रो हमको उल्टी सीधी बना लेनी है, कंप्लीट कर लेते हैं इस रो को। तो देखिए साथ में मैं यहाँ पे बटन होल भी बता देती हूँ, इसमें बटन होल कैसे बनाएँगे। जहाँ पे ये तीन उल्टे दिख रहे, तीन एक साथ दिख रहे, एक पैटर्न दिख रहा है आपको, यहाँ पे भी बना सकते हैं, यहाँ पे भी बना सकते हैं, ठीक है। करना क्या है, धागा आगे ले लेना है ऐसे, और इस तरह से लपेट लेना है, ठीक है। देखिए कहाँ पे कर रही हूँ मैं, जहाँ पे तीन फंदे हमने पैटर्न बनाया है वहाँ पे, ठीक है। क्योंकि तीन तीन छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह फंदों का आप क्या बनाएँगे, बटन पट्टी बनाएँगे। जैसे कि मैंने ग्यारह फंदों की बटन पट्टी बनाई है, तो कितना रखना है, छः फंदे इधर रखने हैं, पाँच फंदे इधर रखने हैं, ठीक है। ये देखिए धागा ज़रूरी नहीं कि यहाँ छः हो, हो सकता है यहाँ पे पाँच ही हो, लेकिन करना कब है आपको, जब हमारा जो सिंपल वाला उल्टा था ना, अकेला वाला, वो बनेगा। और ये आपको पता है अभी तीन तीन पैटर्न एक साथ जो बनते हैं, ये देखिए तीन फंदे का एक पैटर्न जो बनता है, एक दो तीन इकट्ठे हैं ना वो, वही उससे पहले हम बनाएँगे, धागा आगे कर लेंगे और इस तरह से लपेट लेंगे, ठीक है। लपेट लिया और एक दो, इन दोनों को हम साथ में बना लेंगे ऐसे। और ये कौन सा है हमारा, उल्टा है, उल्टा ही बना लेंगे इसको। धागा पीछे करेंगे, सीधा बना लेंगे, धागा आगे करेंगे, उल्टा और धागा सीधे। ये हमारा बटन पट्टी का होल हो गया है। और अगर अगर आपको बड़ा चाहिए तो आप डबल दो बार लपेट सकते हैं इसको। ये देखिए यहाँ पे बटन पट्टी का हमारा होल हो चुका है। अब हमको यहाँ पे पैटर्न शुरू करना है। पैटर्न कैसे शुरू करेंगे, वही जो फर्स्ट रो में हमने पैटर्न शुरू किया था, शुरू में ही डबल धागा कर लेंगे, ये ऐसे ही ले लेंगे, उल्टा बना लेंगे, सीधे को सीधा बनाएँगे और इस तरह से धागा खींच लेंगे, ठीक है। धागा आगे करके एक उल्टा बना लेंगे, ठीक है। ये हो गया। फिर वही करेंगे, इसको हम बिना बनाए ले लेंगे ऐसे और उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे सीधा, धागा आगे खींच लेंगे। ये देखिए होल हमारा बन चुका है। फिर धागा आगे करेंगे, एक उल्टा बना लेंगे। पैटर्न हमारा वही चलेगा, एक बार जगह चेंज हो जाएगी सिर्फ, ठीक है। सेम पैटर्न तो वही रहेगा, लेकिन हमारी जो जगह है पैटर्न की वो चेंज हो जाएगी। धागा आगे कर लेते हैं, उल्टा बना लेते हैं, फिर डबल धागा करेंगे। देखिए ये पैटर्न बना हुआ है और ये पैटर्न, ये देखिए लंबा धागा आपको दिख रहा है ना यहाँ से, ये हो गया, ये हो गया, ये उल्टा बीच में अकेले दिख रहा है, तो इसके अगल बगल वालों को ले लेंगे, ठीक है। इसको बिना बनाए लेंगे, इस उल्टे को बना लेंगे और इसको सीधा बना लेंगे। तो धागा आगे करेंगे, खींच लेंगे। ये देखिए साथ में हमारा एक बटन होल भी बन गया यहाँ पे। अभी इसको और बड़ा करना चाहते हैं आप तो डबल धागा कर लीजिए, ठीक है। धागा आगे करेंगे, एक उल्टा बना लेंगे, पैटर्न समझ में आ गया होगा, बस चेंज हो जाएगी, हर जगह हमारी चेंज हो जाएगी। अब देखिए फिर वही जो हमारा पहली बार इस वाले पैटर्न में आया था, तीन हमारे ऐसे ही गए थे सीधे, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। किनारे पर अगर पैटर्न नहीं बैठ रहा तीन फंदों का तो उनको सीधे सीधे बना सकते हैं आप, ठीक है। ये आ गया है। बैक रो कंप्लीट कर लेते हैं और मैं इधर पर आती हूँ, आपको बताती हूँ अगर आपको बड़ा होल बनाना है तो क्या करेंगे। तो देखिए जहाँ पे होल बनाया था हमने वहाँ पे आ गए हम। यहाँ पे ऑलरेडी बड़ा सा होल हो गया है, ये देखिए काफ़ी बड़ा होल हो गया, आप कितने बड़ा भी बटन इसमें दे सकते हैं। और यहाँ ऊन का होल तो ऐसा होता है, इसमें छोटा बटन बड़ा बटन आप दोनों एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि खिंच जाता है, ऊन का बनाया हुआ खिंच जाता है। ये देखिए, तो देखिए पैटर्न भी साथ में बन गया है और साथ में आपको बटन होल भी मिल गया है यहाँ पे, ठीक है। बटन होल आपको कुछ नहीं करना, बैक साइड से आपको धागा लपेट लेना है और दो का एक कर लेना है, कहीं पे भी कर लीजिए आप। <clears throat> तो आपका एक होल जाली बन जाएगी, तो होल अपने आप बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप पहले बॉर्डर का पैटर्न सीख लीजिए, जो बॉर्डर में हमने डिज़ाइन दिया है और जो बटन पट्टी में हमने बटन होल दिया है, ये दोनों ही इसमें आपको अच्छे से बता दिया है। फिर भी अगर कंफ्यूजन है तो यहाँ पार्ट नंबर थ्री में जब हम पैटर्न शुरू कर रहे हैं वहाँ पे भी मैंने इस पैटर्न को अच्छे से बताया है, आप वहाँ पे भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपको नई वीडियो में जो ये पैटर्न दिया है इस वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।